हेलो दोस्तों, मैं हूँ निशी और मैं स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Nishi EvergreenTopics पर। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको बताती हूँ बच्चे को जो सर्दी लग जाती है उसको घर पर कैसे सही किया जाए। अगर बच्चे को सर्दी लग गई है और उसको हल्की सी चुभन है छाती में, सीने में, तो आप उसके लिए क्या करें। जब बच्चे को ठंड लग जाती है और उसको हल्की हल्की चुभन होने लगती है तो बच्चा बहुत ज़्यादा रोता है और वह बहुत ज़्यादा परेशान रहता है और सोता भी नहीं है। तो उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इन तरीक़ों को आप अपनाइए और अपने बच्चे को आप जल्दी से ही ठीक कर सकते हैं। अगर बच्चे को शुरुआती में, यानी आज ठंड लगी तो आज को आज ही आपको ये उपाय करना है। अगर आप आ, के बच्चे को ज़्यादा समय हो गया है तो प्लीज़ आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो आप, आपको क्या करना है, अगर बच्चे को हल्की ठंड लग गई है, आपने देखा होगा पान का पत्ता, पान का पत्ता सभी लोग जानते हैं, तो उसका यूज़ बच्चे की ठंड में किया जाता है। पान, देसी पान आता है, उसका पत्ता थोड़ा बड़ा होता है। आपको वो पत्ता, दो पत्ते लेने हैं और तवा गरम करके दोनों पत्तों पर सीधी तरफ तेल लगाकर अच्छे से तवे पर गरम कर लेना है। दोनों तरफ से उस पत्ते को सेक लीजिए, वो गुनगुने हो जाएंगे। उसके बाद आप पत्ते को तवे से उतार लें और आप अपने हाथ उल्टी साइड हाथ पर टच कर कर या फिर अपने गाल पर लगाकर, फेस पर लगाकर टच कर कर देखिए कि पत्ता आपको नॉर्मल गर्म फील हो रहा है या ज़्यादा है। अगर आप उससे परेशान हैं, यानी पत्ता आपको ज़्यादा गर्म फील लग रहा है, आप उसको अपने फेस पर टच नहीं करा सकते, तो आपको वो पत्ता बच्चे को यूज़ नहीं करना है, उसे थोड़ा ठंडा होने देना है। अगर आप अपने फेस पर लगा कर देख रहे हैं और आपको लग रहा है कि मेरा फेस जल नहीं रहा है, बिल्कुल नॉर्मल हीट लग रही है पत्ते पर, गर्म नॉर्मल है, तो आपको अपने बच्चे की छाती पर विक्स लगाकर उसके बाद उस पत्ते को, बच्चे की पूरी छाती को कवर कर देना है उस पत्ते से। कपड़े पहने रहने हैं, छाती पर विक्स लगाइए, उसके बाद पत्ते को छाती पर रख दीजिए, कवर कर दीजिए और अच्छे से बच्चे को ढक दीजिए। दूसरा पत्ता जो आप मैंने बताया था आपको दो पत्ते गर्म करने हैं, दूसरा जो पान का पत्ता है उसको बैक साइड, कमर की बैक साइड आपको विक्स लगाना है और उस पर भी सेम प्रोसेस यही करना है। अपने बच्चे की जो बैक साइड है उसको मतलब कवर कर देना है, छाती के डायरेक्ट पीछे वाली जो साइड है उस पर पत्ते को रख देना है। तो दोस्तों मैं एक चीज़ कहना चाहूँगी, इसमें बहुत ज़्यादा सावधानी ये रखने वाली बात है कि पत्ता ज़्यादा गर्म ना हो।
आपको अगर अपने स्किन पर, अपने हाथ पर, अपने फेस पर बिल्कुल सबसे सही तरीका है फेस पर टच कर कर देखिए। अगर आपको गर्म लग रहा है तो ज़्यादा गर्म लग रहा है तो आप उसको बिल्कुल भी मत रखिए। अगर नॉर्मल लग रहा है, आपको हल्का हल्का गुनगुना लग रहा है, ना ही ठंडा और ना ही ज़्यादा गर्म है, तो आप अपने बच्चे को उसके लगा सकते हैं। आप देखेंगे कि बच्चा कुछ ही देर में बहुत जल्दी आराम आराम से सो जाएगा, उसे रिलैक्स फील होगा। और आपको दूसरा तरीका क्या करना है, विक्स लेनी है। बच्चे के तलवे में, पैरों के जो तलवे होते हैं उनमें बच्चे के आ, हल्की सी विक्स लेकर मसाज करनी है दो से तीन मिनट तक। दोनों तलवों में मसाज करने के बाद उन्हें सॉक्स पहना देनी है। उसके बाद आपको बच्चे का जो ऊपर सिर के ऊपर काग होता है उसके ऊपर भी आपको विक्स लगाकर अच्छे से काग के ऊपर बच्चे को स्कार्फ वगैरह या कैप वगैरह डाल देनी है। और आप देखेंगे कि दो से तीन मिनट के बाद ही बच्चा आराम से रिलैक्स होकर सो जाएगा। आप इस तरीके को अपनाइए। अगर आप इस तरीक़ों को अच्छे से सावधानी पूर्वक करेंगे तो मैं कहती हूँ हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों चलिए मैं दोस्तों अगर आपके पास फ़िलहाल पान के पत्ते नहीं हैं तो आपके आसपास या आपके घर में अंडा तो ज़रूर रखा होगा। तो अगला तरीका मैं आपको बताऊंगी अंडे से भी बच्चे की सर्दी को कैसे सही कर सकते हैं, बहती नाक को कैसे सही कर सकते हैं। अगर आपके घर में अंडा रखा हुआ है, रात का समय है या फिर आप आसपास से जल्दी से ला सकते हैं तो एक अंडा लेकर आ जाइए। बच्चे को अगर ज़्यादा सर्दी है तो आप दो अंडे लेकर आ सकते हैं, लेकिन अगर हल्की फुल्की सर्दी है तो आप एक अंडा लीजिए, उस अंडे को फोड़कर बाउल में निकाल लीजिए और चम्मच की सहायता से अच्छे से मिक्स करिए, जैसे कि हम ऑमलेट बनाते हैं। लेकिन दोस्तों ये ऑमलेट <laughs> नहीं बनानी है, आपको क्या करना है, उसको अच्छे से मिक्स कर कर आप तवे को गरम कीजिए, उस पर थोड़ा सा तेल लगाकर तवे पर उस अंडे को मिक्स करे हुए अंडे को तवे पर डालिए ऐसे ही, और दोनों तरफ से उसको अच्छे से सेक लीजिए। सेकने के बाद जैसे कि एक तरह की ऑमलेट बन जाती है उस तरह से ये दिखाई देगा। आप उसको अच्छे से बनाकर तवे से उतार लीजिए। और दोस्तों जैसे कि आपने पान के पत्ते को टच करके देखा है, सुना है, तो आप इसे भी इसी तरह से प्रोसेस कर कर अपने बच्चे के सीने पर लगाइए। यानी आप इसको इस अंडे की आमलेट को भी अच्छे से अपने गाल पर, अपने फेस पर टच कर कर देखिए। अगर आपको बिल्कुल नॉर्मल हीट लग रही है, आप और अच्छे से सहन कर सकते हैं इसको अपने फेस पर, क्योंकि फेस की स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है और इससे हमें पता चल जाता है ये हमारे बेबी को गर्म लगेगा या नॉर्मल। अगर हमें नॉर्मल लग रहा है तो हमारे बेबी को भी अच्छे से नॉर्मल लगने वाला है। तो आपको ये अगर नॉर्मल हो गया है तो आप इसी तरह से हल्की सी विक्स लगाइए और बच्चे के सीने पर अच्छे से इस ऑमलेट को कवर कर दीजिए। आप देखेंगे कि बच्चे को बहुत ज़्यादा आराम लगेगा, सुबह उठकर आराम से खेलने लगेगा। लेकिन ये तरीके पान के पत्ते वाला और आपको ये ऑमलेट वाला, आपको इन दोनों तरीकों को जब करना है जब बच्चा सो गया हो। अगर रात में करेंगे तो बहुत ही बेस्ट होगा। तो इस तरीके को आपको करना है। अगर ज़्यादा ठंड लगी है तो दो ऑमलेट बनाइए, जैसे पान के पत्ते सीने पर आगे और पीछे की साइड बैक साइड लगाया था, इसी तरह से आप इन दोनों ऑमलेट को ऐसे ही नॉर्मल फील करा के, हीट नॉर्मल होनी चाहिए, दोनों तरफ लगा सकते हैं। तो बच्चा आराम से सो जाएगा और उसे आराम से रिलैक्स फील होगा। दोस्तों ये कोई भी बेकार की बात नहीं है, ये मेरी मम्मी जो हैं उन्होंने मुझे बताया था, उन्होंने हमारे लिए भी ये तरीके यूज किए हैं और मैंने भी अपने बच्चों के लिए यूज किए हैं, तो मुझे इनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ है। तो आपको ये तरीके करने हैं। अगर आपको कुछ भी समझ नहीं आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो में आप अच्छे से पहले तो समझ लीजिए और उसके बाद आप मुझे कमेंट में भी पूछ सकते हैं कि कैसे क्या करना है। दोस्तों जितना संभव होगा मैं आपको रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी, तो आप इन तरीक़ों को ज़रूर अपनाइए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching this video. फिर मिलते हैं आपके बच्चे और आपके बारे में किसी और नए टॉपिक के साथ।